बैच यहां बैठो प्रभू कहां से आए मालिक सुबा से पहली बार आए जी किशी पो अपना विश्य तो नहीं बताए जी नहीं भारत से प्यार है जी यहां हाँ अब बोलो आपका लिखा रख जी मिरा साधी भी आने हो रहा है और साधी तो हमारी भी नहीं होई है अब ही तो हम भी एंसे ही घूम रहे हैं तुम गलत जगए अरजी लगाने आ गए हैं यहां एंसे भी कुछ लोग हैं जिनकी दो-दो हो गई हैं अपनी एक नहीं भाईया तो तुम ट्राइ कर सकते हो दूसरी जगए और बलगी बिचेतर बात यह है कि तुम जिनके पास अरजी लगाने आए उनकी नहीं भाईयो हम जिनके भक्त हैं उनकी भी नहीं भाईया लेकिन अब तुम आ गए हो तो कोई बात नहीं तुमारा तो घर बस्वाई देंगे हमारा जो होगा देखा जाएगा कहां सुलाई में रहते हो कौन सी करोगे अरेंज करोगे करोगे क्योंकि एक तुमारे पहले नकसे में भी तो रही ही बातों मिलना मुश्केल है दूसरी मिल सकती है बोलो कि वही चाहिए लोगों को होता है मलेरिया इनको लवेरिया हुआ है ठीक है चरम रोग किसको है इसकिन समस्या यह किसको है उसको तो नहीं उसको मेरा भाई का है है मुझको मेरा भाई का है ओ वो भी आई है और पुछो एक बिसाए और तीन रहे गए जी मैं हनमाजी का भग्त हूँ और अभी कुछी दिनों से मैं पूजा पाट ने कर पार रहा हूँ कारण मन भी चले जी यहां किस बात पर अनमाजी काम नहीं कर रहे इसलिए जी नहीं तो जी वो ध्यान नहीं नहीं रहता पूजा पर बड़ करना चाता हूँ उचाचत बहुत ज़्यादा है दो तीन बात हैं हम आपको पहले हम यह पढ़ दें यह पढ़ो यहां से मन यह क्या लिखा आइस्थिर भयंकर रहता है इस्थिर नहीं है पूजा पाट से हैदान रहते हैं विवाय की अर्जी आप लेकर आए हैं बहुत ज़्यादा परिशानी बनी लब विवाय ही आपका होगा वो धूर होना चाहती है वो आप बरतमान में लड़ाई भी मच जाएगा निरोगी हो जाएंगे बालाजी की करपा होगी ग्रहस्त जीवन आपका डेड़ साल बाद बस जाएगा आशिरवाद है पर हमें कार देना ना भूल जाई हो कोई मोगाल को लेकर के क्लेश हुआ था दोनों है आपस में कोन वाला प्रते क्यों नहीं है यह क्या बिवाद बना था है कोन सा बिवाद हुए था वहां से बाद भी नहीं मानते है दरते बहुत है फुल्टा भी बहुत है बंदन भी है एक बार आपको कल तो हम जा रहे हैं पर्शों हम यह जिनके आँ रुके हैं कवच रख जाएंगे उस कवच को रखना है और लब के लिवाद के लिए तो अवरोद बहुत बन रहा है हम अन्य बिश्य देखते हैं कि जल्दी से आपका घर बस जाए पर बस जाएगा हमें समय दो आपको उपाय करना है किसी भी केले का पेड़ केले का पेड़ जानते हैं केला जिसमें होते हैं केले के पेड़ के नीचे आपको तीन गुरु बार तक सुपाड़ी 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 को गाड़ना है अपना नाम अपने पिता का नाम ले करके और अपने गोत्र को बोलकर गाड़ना है उसके नीचे तीन गुरु बार लोटकर मुड़कर के नहीं देखना है और हनमान जी का भजन करना है जाओ तुम्हारा घर बस जाएगा परचा ले दो अच्छा साधी जब हो तो कार्ट जरूर देना सर